अगर आप अपनी वीडियो पे green screen option on करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे जब आप अपनी वीडियो पे जाते हैं remix पे क्लिक करते हैं तो आपको यहां पे use this sound का सिर्फ option दिखता है तो मैं आपको आज बताऊँगा कि आप अपने वीडियो पे जाएंगे और remix पे क्लिक करेंगे तो आपको यह सारा option आपके वीडियो पे on हो जाएगा तो आज इसके बारे में ही हम जानेंगे तो हम चलेंगे अपने phone के home screen पर और आएंगे अपने white studio application में इसको open करेंगे open करने बाद आप जिस वीडियो का green screen option on करना चाहते हैं आप उस वीडियो पे click करेंगे click करने के बाद आप यहाँ पेंसल वाले आईकन पर आएंगे आने के बाद पेंसल वाले आईकन पर click करेंगे फिर आपको यहाँ पर नीचे यहाँ टैग शॉट्स का option दिखेगा आप इस पर click करेंगे उसके बाद यहाँ पर अपर वाले option पर click करेंगे तो आपका green screen option on हो जाएगा तो आप यहां बाहर आएंगे और इस video यहां पर save वाले option पर click कर देंगे click करने बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि इस video पर अब green screen option on हो चुका है अपनी सभी वीडियो पे Green Screen Option on करना चाहते हैं तो ये Setting आप करतेंगे तो ये सभी वीडियो पे Green Screen Option on हो जाएगा तो हम चलेंगे YouTube अप्लिकेशन में अब YouTube अप्लिकेशन को उपन करेंगे उसके बाद उस वीडियो में आएंगे आने के बाद यहां remix पे click करेंगे click करने बाद आप यहां पर जैख सकते हैं यह सारा option अनो चुका है इसके पहले सिर्फ पर यह यूज डिस डिस एड्यो वाला option on था अब यहां collab green screen cut this video का option आ चुका है तो आप इस तरह से green screen option को on कर सकते हैं आप कोई सवाल हो तो आप कमेंड में पूछ सकते हैं मिलते हैं नेक्स वीडियों में